किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम kharbuja ki kheti में लगने वाला जो टोटल लागत है वह कितना आ जाता है और जो टोटल उत्पादन है वह कितना निकल के आ जाएगा और उसके साथ कितना प्रॉफिट हम kharbuja ki kheti से निकाल सकते हैं, उसके बारे में पूरा A to Z जानकारी जानने वाले हैं किसान भाई। किसान भाइयों, यह हमारा kharbuja का खेती का लास्ट पार्ट है किसान भाई। हमने kharbuja का खेती का पूरा A to Z series लाया हुआ है, जिसमें kharbuja ki kheti का A to Z छोटी सी बड़ी जानकारी हम आपको दिए हैं किसान भाई। तो उसी में से यह kharbuja का खेती का लास्ट पार्ट है किसान भाई, जिसमें हम टोटल लागत और प्रॉफिट के बारे में आज जानने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहे किसान भाइयों। नमस्कार, मेरा नाम है pitambar और आपका अपना Yuvaa kisaan यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले नीचे दिए लाल बटन को क्लिक कर कर चैनल को subscribe कर ले। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। किसान भाइयों, kharbuja ki kheti एक ऐसी खेती है जिसमें लागत बहुत ही ज़्यादा आता है और वैसे में जो यह फसल है वह बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि हम दो तीन वर्षों से kharbuja ki kheti कर रहे हैं। उसी आधार पर हम आज पूरा आपको जानकारी देने वाले हैं किसान भाई। तो इसमें खास तौर पर बारिश और मौसम का जो ख़राब होना है वह kharbuja का फसल जो है बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करता किसान भाई। बहुत ही ज़्यादा नुकसान आपको देखने को मिलने वाला है अगर बारिश होती है या फिर मौसम बार बार चेंज होता है तो। तो वैसे में यह खेती करना थोड़ा रिस्क है। अगर आप पहली बार करना चाहते हैं तो मेरा यह पर्सनल एक्सपीरियंस है कि आप कम क्षेत्र में पहले एक बार लगाकर ट्राई देखें, उसके बाद आपको ठीक लगे तो आप ज़्यादा क्षेत्रफल में कर सकते हैं किसान भाई। तो सबसे पहले अगर हम लागत की बात करें तो किसान भाई, आपको जो भूमि की तैयारी है उसमें लगभग तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपये लगने वाला है। उसके बाद किसान भाइयों, जो वेराइटी है वह बहुत ही सारी है किसान भाई। उन्नत वेराइटी बॉबी है, मुस्कान है और निर्मल सीड्स का चौबीस नंबर है। तो अलग अलग वेराइटी के हिसाब से जो बीज का प्राइस है वह अलग अलग रहता है किसान भाई। तो वहाँ पर आपको जो लागत है वहीं पर बढ़ जाएगा। जैसे कि अगर हम निर्मल सीड्स की बात करें तो प्रति किलो किसान भाई सत्रह से अठारह हज़ार के बीच में हमको मिल जाता है। वह जो एक के जी है वह लगभग दो से ढाई एकड़ में जाने वाला है। और वहीं पर जो बॉबी वेराइटी है वह लगभग प्रति एकड़ आपको चौबीस हज़ार के आसपास लग जाता है। तो वैसे में बीज का जो लागत है वह अलग अलग वेराइटी के हिसाब से कम ज़्यादा हो जाएगा किसान भाई। kharbuja लगाने से पहले आपको एक से दो बार जो खरपतवार है उसका नियंत्रण करना होता है, खरपतवार नाशक का स्प्रे कर कर। उसके बाद दो से तीन बार इसमें निंदाई कुराई की आवश्यकता होती है, जो कि आप लेबर के मदद से निकालते हैं, उसका खर्चा आ जाता है। उसके बाद हार्वेस्टिंग के समय पर जो लेबर लगता है और जो आपका मंडी ट्रांसपोर्ट के लिए जो उसमें लागत आता है, उसके बाद जो स्प्रे, खाद, इन सारी चीज़ों को अगर जोड़कर देखा जाए तो किसान भाइयों लगभग आपको तो चालीस से पचास हज़ार के बीच में आपका जो लागत है वह A to Z complete हो जाएगा। इसमें हमने ड्रिप और मल्चिंग को ऐड नहीं किया हुआ है किसान भाई। लागत और प्रॉफिट का कोई फिक्स नहीं रहता किसान भाई, कुछ चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है। जैसे कि जो लागत है वह आपके मैनेजमेंट के ऊपर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है और मौसम के ऊपर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है। कई वर्ष मौसम सही सही चला जाता है तो वैसे में लागत कम आ जाता है और कई वर्ष मौसम बहुत ही ज़्यादा ख़राब चलता है और आप सही देखभाल नहीं करते हैं तो भी लागत ज़्यादा आ सकता है किसान भाई। और वहीं पर जो प्रॉफिट है, अगर रेट अच्छा मिल जाता है तो प्रॉफिट ज़्यादा हो जाता है और रेट कम रहता है तो वैसे में प्रॉफिट कम देखने को मिल जाता है किसान भाई। उत्पादन की अगर हम बात करें तो 10 से 12 टन के आसपास आपको kharbuja का जो उत्पादन है वह निकल के आ जाएगा किसान भाई। तो उस हिसाब से अगर हम एक मिनिमम रेट के साथ कैलकुलेट करें, प्रति एकड़ लाख से सवा लाख रुपए तक आसानी से कमाई कर सकते हैं किसान भाई। अगर सब चीज़ सही सही रहा, मौसम सही तरीके से साथ दिया, फ्रूटिंग सही रहा और प्राइस जो है एक अच्छा खासा रहा, तो आप एक से सवा लाख तक आसानी से कमा सकते हैं kharbuja की खेती में किसान भाई। वीडियो के अंत में बस इतना कहना चाहूँगा किसान भाई कि जो नया किसान है वह थोड़ा संभल कर, अगर पहली बार kharbuja की खेती कर रहे हैं तो थोड़ा संभल कर करें, क्योंकि बारिश से बहुत ही ज़्यादा दिक्कत kharbuja की खेती को मिलती है किसान भाई। जब आपका फ्रूटिंग स्टेज पर रहा तो वहाँ पर बारिश होती है, बिजली मारता है तो फल पूर्ण रूप से पीला पड़कर गिर जाता है। उसके बाद जो साइज बड़ा होता है वहाँ पर जब बारिश हो जाती है वहाँ पर जो फल है वह बहुत ही ज़्यादा सड़ने लगता है कुछ इस तरीके से किसान भाई। तो यह सब दिक्कतें बहुत ही ज़्यादा आती है। तो अगर आप नए किसान के तौर पर आ रहे हैं तो आप कम क्षेत्र में कर सकते हैं। यह खेती हालांकि ज़्यादा रिस्क है, लेकिन इसमें अगर प्रॉफिट होता है, जब पच्चीस रुपये तीस रुपये इस तरीके का रेट भी देखने को मिलता है। इस वर्ष अभी स्टार्टिंग पर तीस रुपये पैंतीस रुपये चालीस रुपया तक kharbuja का रेट ठोक में चल रहा था, तो प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा इसमें देखने को मिलने वाला है, लेकिन उसके साथ रिस्क भी बहुत ही ज़्यादा है किसान भाई। तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो बस किसान भाइयों, अगर आपको kharbuja की खेती के बारे में अन्य किसी भी तरीके का कोई जानकारी जानना है तो playlist का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अगर आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरीके का एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।